आईसीसी world cup 2023 का तेईसवां मैच आज साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच खेला जा रहा है। आपको बता दें कि साउथ अफ्रीका ने ट्रांस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। साउथ अफ्रीका के ओपनिंग बल्लेबाज क्विंटन डी कॉक और रिजा हेंडरिक आए हुए थे, मगर Reeza Hendrik Quinton de Kock का ज्यादा साथ दे नहीं सके और सातवें ओवर की पहली गेंद पर आउट हो गए। रिजा हेंडरिक ने 12 रन बनाए थे 19 गेंदों का सामना करने के बाद, जिसमें एक चौका भी शामिल है। इस प्रकार साउथ अफ्रीका का पहला विकेट 33 रनों के स्कोर पर 6 ओवर की समाप्ति पर रीजा हेंडरिक के रूप में गिरा और उनका स्थान लेने आए वन दर दुसेन भी कुछ कर नहीं सके। उन्होंने सात गेंदों पर सिर्फ एक रन ही बना पाए। उस वक्त साउथ अफ्रीका का कुल स्कोर था 36 रन 7.5 ओवर की समाप्ति पर दो विकेट के नुकसान पर। अब साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी काफी दबाव महसूस करने लगे थे। वही चार नंबर पर बल्लेबाजी करने आए कप्तान मार्करम ने क्विंटन डी कॉक का अच्छा साथ निभाया और बड़ी सूझबूझ के साथ अपनी पारी को आगे बढ़ाया। वहीं दूसरे छोर पर क्विंटन डिकॉक क्रीज पर डटे हुए थे और तीसरे विकेट के लिए इन दोनों बल्लेबाजों ने 131 रनों की पार्टनरशिप बना दी और कप्तान मार्करम ने उनहत्तर गेंदों में सात चौकों की मदद से 60 रनों की पारी खेली। अब साउथ अफ्रीका का कुल स्कोर था एक सौ सड़सठ रन 30.4 ओवर की समाप्ति पर तीन विकेट के नुकसान पर। वहीं दूसरे छोर पर खड़े क्विंटन डी कॉक क्रीज पर सेट हो चुके थे और काफी तेज गति से रन बनाने लगे थे। वही मार्करम की जगह लेने आए क्लासेन का बल्ला आते ही आग उगलना शुरू कर दिया और उन्होंने ताबड़तोड़ उनचास गेंद में दो चौके और आठ छक्के की मदद से नब्बे रनों की लाजवाब पारी खेली। मगर उससे पहले क्विंटन डी कॉक जो क्रीज पर जमे हुए थे छियालीसवें ओवर की पहली गेंद पर आउट हो गए। उन्होंने 140 गेंद का सामना करते हुए 15 चौके और सात छक्के की मदद से एक सौ चौहत्तर रनों की शानदार पारी खेलकर अपनी टीम का स्कोर 309 रनों पर पहुंचा दिया था। अब साउथ अफ्रीका काफी मजबूत स्थिति में नजर आ रही थी। वहीं बांग्लादेश की चिंताएं बढ़ती जा रही थी कि किस प्रकार से रन को रोका जाए, क्योंकि साउथ अफ्रीका अपने विशाल लक्ष्य की तरफ आकर्षित हो रही थी। आपको बता दें कि एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में क्विंटन डी कॉक का आज एक सौ चौहत्तर रनों की यह पारी सर्वाधिक स्कोर है। इससे पहले उन्होंने एक सौ अड़सठ रनों की पारी खेली थी। वहीं क्विंटन डी कॉक के आउट होने के बाद क्लासेन का साथ देने के लिए क्रीज पर मिल आए, जब साउथ अफ्रीका के पास 4.5 ओवर का खेल शेष रह गया था। अब दोनों बल्लेबाज काफी तेज गति से रन बनाने लगे थे। इसी बीच अंतिम ओवर यानी कि पचासवें ओवर की दूसरी गेंद पर क्लासेन आउट हो गए। उन्होंने उनचास गेंदों पर दो चौके और आठ छक्के की मदद से नब्बे रनों की शानदार पारी खेली थी। वही क्लासेन का स्थान लेने आए मार्को जमसेन एक गेंद खेलकर एक रन बनाकर not out रहे।
वहीं दूसरे छोर पर बैटिंग कर रहे मिलर धुआंधार बल्लेबाजी करते हुए पंद्रह गेंदों पर एक चौका और चार छक्का लगाकर चौंतीस रनों की शानदार पारी खेली और नाट आउट रहे। और इस प्रकार से साउथ अफ्रीका ने अपने निर्धारित 50 ओवर में पाँच विकेट के नुकसान पर तीन सौ बयासी रनों का विशाल स्कोर खड़ा कर दिया और बांग्लादेश को तीन सौ तिरासी रनों का लक्ष्य दिया। वहीं साउथ अफ्रीका के विकेट की बात करें तो पहला विकेट 33 रन पर रीजा के रूप में, दूसरा 36 के स्कोर पर दुसेन के रूप में, तीसरा विकेट एक सौ सड़सठ रनों पर माकरम के रूप में, चौथा विकेट 309 पर क्विंटन डी कॉक के रूप में और 374 पर क्लासेन का विकेट गिरा था। वहीं बांग्लादेश की गेंदबाजी की बात करें तो हसन मिराज ने अपने नौ ओवर के स्पेल में चौवालीस रन खर्च करते हुए एक विकेट की प्राप्त की है। वहीं शरीफुल इस्लाम ने नौ ओवर में छिहत्तर रन देकर एक विकेट प्राप्त किया है। मोहम्मद साकिब ने नौ ओवर की गेंदबाजी में उनहत्तर रन देकर एक विकेट लिया है। वहीं हसन महमूद की बात करें तो छह ओवर की बॉलिंग की है, काफी महंगे साबित हुए हैं। उन्होंने सड़सठ रन देकर दो विकेट प्राप्त किए हैं। वहीं तीन सौ तिरासी रनों के विशाल जैसे लक्ष्य को पूरा करने उतरी बांग्लादेश की टीम के दोनों ओपनर बल्लेबाज ज्यादा कुछ कर नहीं सके। तंजीद हसन ने सत्रह गेंद पर जहां बारह रनों की पारी खेली, जिसमें एक चौका भी शामिल है। वहीं उनका साथ दे रहे लिट्टन दास चौवालीस गेंदों का सामना करते हुए तीन चौके और एक छक्के की मदद से बाईस रन बनाए थे। वहीं शांटो बगैर खाता खोले पहले ही गेंद पर आउट होकर पवेलियन चले गए और बांग्लादेश अपने तीन महत्वपूर्ण विकेट गवा चुका था मात्र इकतीस रन के स्कोर पर। वहीं बांग्लादेश के कप्तान साकिब भी उम्मीद पर खड़े नहीं उतरे। उन्होंने चार गेंदों का सामना किया, केवल एक रन बना पाए थे, जब बांग्लादेश का कुल स्कोर था बयालीस रन चार विकेट के नुकसान पर। वहीं मुस्तफिकुर रहीम सत्रह गेंद का सामना करते हुए आठ रन बनाए, जिसमें उन्होंने चौका भी लगाया था। वहीं मोहम्मदुल्लाह दूसरे छोर पर डटे रहे, मुश्किल परिस्थिति में अपनी टीम को आगे ले जाते हुए एक सौ ग्यारह गेंदों का सामना करते हुए एक सौ ग्यारह रनों की शानदार पारी खेली, जिसमें उन्होंने ग्यारह चौके और चार छक्के भी लगाए थे। वहीं हसन मिराज उन्नीस गेंद का सामना करते हुए ग्यारह रन बनाए, जिसमें उन्होंने एक चौका भी लगाया था। नसम अहमद की बात करें तो तीन चौकों की मदद से उन्होंने उन्नीस गेंद पर उन्नीस रनों की पारी खेली। वहीं हसन महमूद पच्चीस गेंदों का सामना करते हुए पंद्रह रन बनाए, जिसमें उन्होंने दो चौके भी लगाए थे। फिर आए मुस्तफिजुर, उन्होंने इक्कीस गेंदों का सामना किया, ग्यारह रन बनाए दो चौकों की मदद से। उसके बाद शरीफुल इस्लाम चार गेंद पर छह रन बनाए, जिसमें एक चौका भी शामिल है। इस प्रकार से साउथ अफ्रीका बांग्लादेश पर पूरी तरह से हावी रहा और बांग्लादेश के खिलाड़ी एक के बाद एक पवेलियन जाते रहे, जिसमें केवल मोहम्मद अल्लाह ने एक सौ ग्यारह रनों की पारी खेली और कोई दूसरा खिलाड़ी अपनी कुले को प्राप्त नहीं सका।
और बांग्लादेश छियालीस दशमलव चार ओवर की समाप्ति पर 233 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। आपको बता दें कि जब बांग्लादेश का पहला विकेट गिरा, उसे समय स्कोर था 30 रन। वही 30 रन पर ही दूसरा विकेट गिरा और 31 के स्कोर पर तीसरा विकेट भी गिर गया। इससे साफ जाहिर होता है कि साउथ अफ्रीका किस तरीके से बॉलिंग और क्षेत्र रक्षण कर रही थी। बांग्लादेश का कोई भी बल्लेबाज अफ्रीका की गेंदबाजी को समझ नहीं सका। वहीं बांग्लादेश का 42 रन पर चौथा विकेट गिरा और अट्ठावन रनों के स्कोर पर पांचवां विकेट भी गिरा दिए। अब बांग्लादेश के पास कुछ बचा नहीं था खोने के लिए, जब तक इक्यासी रनों के स्कोर पर छठा विकेट भी गिर गया। अफ्रीका के इस तूफान में बांग्लादेश को संभालना बहुत मुश्किल हो गया और देखते ही देखते 122 पर सातवां विकेट भी गवा दिए। अब कप्तान साकिब भी समझ चुके थे इस मैच में वापसी करना असंभव है। जहां एक सौ उनसठ पर आठवां विकेट गिरा, वहीं नौवें विकेट के लिए बांग्लादेश ने अड़सठ रन जोड़े। 227 पर बांग्लादेश का नौवां विकेट गिरा। वहीं बांग्लादेश चौवालीस दशमलव चार ओवर के खेल में 233 रन बनाकर पूरी टीम धराशाही हो गई। वहीं साउथ अफ्रीका के बॉलिंग की बात करें तो मार्को जनसेन ने अपने आठ ओवर के स्पेल में उनतालीस रन खर्च किए, उन्हें दो विकेट प्राप्त हुए हैं। वह लीजाद विलियम्स ने आठ दशमलव चार ओवर की गेंदबाजी की है, एक ओवर मैडम रहा है, छप्पन रन खर्च किए हैं, उन्हें दो विकेट प्राप्त हुए हैं। गेराल्ड अपने दस ओवर के स्पेल में बासठ रन खर्च किए हैं, उन्हें तीन विकेट की प्राप्ति हुई है। वही कागिसो रबाडा अपने दस ओवर में बयालीस रन देकर दो विकेट प्राप्त किए हैं, जिसमें एक ओवर उनका मैडन रहा है। वही केशव महाराज ने दस ओवर में बत्तीस रन खर्च किए हैं, उन्हें एक विकेट प्राप्त हुआ है। और इस प्रकार से साउथ अफ्रीका ने एक सौ उनचास रनों से इस मैच को जीत लिया है। क्रिकेट के सभी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।